नमस्कार, YouTube channel ANUNIVERSE STUDY में आपका स्वागत है। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से आपको जब भी हम हरियाणा से रिलेटेड कोई भी वीडियो अपलोड करें उसकी जानकारी आपको समय-समय पर मिलती रहेगी। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे परीक्षाओं में पूछे गए हरियाणा राज्य से संबंधित प्रश्नों के बारे में, और यह इस सीरीज़ की हमारी तीसरी वीडियो है। इससे पहले हम दो वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं और इस वीडियो में हमारे टोटल बारह प्रश्न हैं। और ये प्रश्न पहले भी जो एग्ज़ाम होते हैं, HSSC का एग्ज़ाम होता है, पटवारी का एग्ज़ाम होता है, क्लर्क के एग्ज़ाम हुए हैं, ये क्वेश्चन पहले भी पूछे जा चुके हैं और आगे भी आगामी परीक्षाओं में इन प्रश्नों के आने की गुंजाइश है। सो अब हम इस वीडियो को शुरू करेंगे। सबसे पहले शुरुआत करते हैं प्रश्न नंबर एक, हरियाणा के किस स्थान में मारुति कार निर्माण उद्योग स्थापित है? हरियाणा के किस स्थान में मारुति कार निर्माण उद्योग स्थापित है? इस प्रश्न के ऑप्शन हमारे पास हैं। पहला ऑप्शन है रोहतक, दूसरा ऑप्शन है कैथल, तीसरा ऑप्शन है हिसार और चौथा ऑप्शन है गुरुग्राम। तो इस प्रश्न का जो उत्तर है वो है ऑप्शन डी गुरुग्राम। गुरुग्राम में हरियाणा में मारुति निर्माण उद्योग स्थापित है। अगला प्रश्न हमारे पास है, हरियाणा में राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई कितनी है? हरियाणा में नेशनल हाईवे जिसको बोलते हैं, राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई कितनी है? ऑप्शन हमारे पास हैं। पहला ऑप्शन है दो हज़ार पाँच सौ पच्चीस किलोमीटर, दूसरा ऑप्शन है एक हज़ार चार सौ पचहत्तर किलोमीटर, तीसरा ऑप्शन है एक हज़ार तीन सौ पचास किलोमीटर और चौथा ऑप्शन है एक हज़ार चार सौ बासठ किलोमीटर। तो हरियाणा में जितने भी राष्ट्रीय राजमार्ग हैं उनकी लंबाई कितनी है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी, हरियाणा में राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई एक हज़ार चार सौ बासठ किलोमीटर है। अगला प्रश्न हमारे पास है, हरियाणा के किस शहर में रेलवे का वर्कशॉप है? हरियाणा के किस शहर में रेलवे का वर्कशॉप है?
ऑप्शन हमारे पास हैं। पहला ऑप्शन है फतेहाबाद, दूसरा ऑप्शन है झज्जर, तीसरा ऑप्शन है जगाधरी और चौथा ऑप्शन है अंबाला। तो इन चारों में से वो कौन सा शहर है जहां पर रेलवे का वर्कशॉप है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है जगाधरी, ऑप्शन सी। जगाधरी में रेलवे का वर्कशॉप है। अगला प्रश्न हमारे पास है, यादविंदर उद्यान जिसे उत्तरी भारत का नंदनवन कहा जाता है। यादविंदर उद्यान उद्यान जिसे उत्तरी भारत का नंदनवन कहा जाता है, वो कहाँ पर स्थित है? पहला ऑप्शन हमारे पास है कुरुक्षेत्र, दूसरा ऑप्शन है माधोगढ़, तीसरा ऑप्शन है पिंजौर और चौथा ऑप्शन है उच्छाना। इन चारों में से वो कौन सी जगह है जहाँ पर यादविंदर उद्यान है, जिसको नंदनवन भी कहा जाता है? इस प्रश्न का सही उत्तर है यादविंदर उद्यान पिंजौर में है। अगला प्रश्न हमारे पास है, कौन सा तीर्थ स्थल अर्धचंद्राकार है? कौन सा तीर्थ स्थल अर्धचंद्राकार है? पहला ऑप्शन हमारे पास है सूर्यकुंड, दूसरा ऑप्शन है प्राची तीर्थ, तीसरा ऑप्शन है देवसर और चौथा ऑप्शन है कपाल मोचन। मैं फिर से ऑप्शन बता रहा हूँ, सूर्यकुंड, प्राची तीर्थ, देवसर, कपाल मोचन। तो इन चारों में से वो कौन सा तीर्थ स्थल है जो अर्धचंद्राकार है? इस प्रश्न का सही उत्तर है कपाल मोचन, ऑप्शन डी। कपाल मोचन जो तीर्थ स्थल है वो अर्धचंद्राकार है और यह यमुनानगर जिले में स्थित है और ये बिलासपुर के पास है, जिसमें कार्तिक मास को जो कपाल मोचन का जो मेला लगता है, ये काफ़ी प्रसिद्ध प्लेस है। अगला प्रश्न हमारे पास है, हरियाणा को कितने विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा गया है? हरियाणा को कितने विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा गया है? तो इस प्रश्न के जो ऑप्शन हमारे पास हैं, पहला ऑप्शन है अठहत्तर विधानसभा क्षेत्र, दूसरा ऑप्शन है अट्ठासी विधानसभा क्षेत्र, तीसरा ऑप्शन है इक्यानवे विधानसभा क्षेत्र और चौथा ऑप्शन है नब्बे विधानसभा क्षेत्र। तो इन चारों में से वो कौन सी संख्या है जो हरियाणा में विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों के बराबर है? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी। हरियाणा में वर्तमान में नब्बे विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र हैं, जिनमें हर पाँच साल बाद चुनाव होता है। जब भी हमें हरियाणा में एक नई सरकार के बारे में, एक नई सरकार को चुन के लेके आना होता है, तो उसके लिए नब्बे विधानसभा क्षेत्रों में मतदान डाला जाता है। अगला प्रश्न हमारे पास है, भारत के लिए ओलंपिक में मुक्केबाजी का अब तक का प्रथम पदक किस खिलाड़ी ने जीता? भारत के लिए ओलंपिक में मुक्केबाजी का अब तक का प्रथम पदक किस खिलाड़ी ने जीता? ऑप्शन हमारे पास हैं। पहला ऑप्शन है अखिल कुमार, दूसरा ऑप्शन है राजीव त्यागी, तीसरा ऑप्शन है विजेंद्र कुमार और चौथा ऑप्शन है सुशील कुमार। तो इन चारों में से वो कौन सा खिलाड़ी है जिसने मुक्केबाजी में ओलंपिक में पहला पदक जीता है? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है विजेंद्र कुमार। विजेंद्र कुमार ने ओलंपिक में मुक्केबाजी में प्रथम पदक हासिल किया था। अगला प्रश्न हमारे पास है, सुल्तानपुर पक्षी विहार की स्थापना कब की गई? सुल्तानपुर पक्षी विहार की स्थापना कब की गई? ऑप्शन है वर्ष 1970 में, वर्ष 1971 में, वर्ष 1972 में, वर्ष 1974 में। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है वर्ष 1971 में सुल्तानपुर पक्षी विहार की स्थापना की गई। अगला प्रश्न हमारे पास है, जिला सोनीपत का एटलस साइकिल उद्योग विश्व के कितने प्रमुख साइकिल निर्माण प्रतिष्ठानों में से एक है? जिला सोनीपत का एटलस साइकिल उद्योग विश्व के कितने प्रमुख साइकिल निर्माण प्रतिष्ठानों में से एक है? ऑप्शन ए है तीन, ऑप्शन बी पाँच, ऑप्शन सी सात और ऑप्शन डी नौ। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है तीन ए। तो कह सकते हैं कि जो जो जिला सोनीपत है, एटलस साइकिल उद्योग विश्व के तीसरे साइकिल निर्माण प्रतिष्ठानों में से एक है। जो स्टार्टिंग के तीन हैं उन तीनों में से ये एक है। अगला प्रश्न हमारे पास है, राजीव गांधी तापीय विद्युत परियोजना अवस्थित है। कह सकते हैं कि राजीव गांधी तापीय विद्युत परियोजना हरियाणा में किस जगह पर है? ऑप्शन हमारे पास है, ऑप्शन ए कैथल में, ऑप्शन बी खेदड़ हिसार में, ऑप्शन सी गुरुग्राम में और ऑप्शन डी पानीपत में। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है हिसार खेदड़ में।
ये अम्बाला हिसार रोड पर है। खेदड़ एक जगह है जहाँ पे राजीव गांधी तापीय विद्युत परियोजना है। अगला प्रश्न हमारे पास है, हरियाणा डिस्टिलरी की स्थापना कहाँ की गई? हरियाणा डिस्टिलरी की स्थापना कहाँ की गई? इसका ऑप्शन है option A Hisar, option B Ambala, option C Yamunanagar और ऑप्शन डी सोनीपत। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी यमुनानगर में डिस्टिलरी की स्थापना की गई है। अगला प्रश्न हमारे पास है, इस वीडियो का अंतिम प्रश्न, चौधरी बंसीलाल किस वर्ष केंद्र सरकार में परिवहन मंत्री रहे? चौधरी बंसीलाल किस वर्ष केंद्र सरकार में परिवहन मंत्री रहे? ऑप्शन ए वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में, ऑप्शन बी वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में, ऑप्शन सी वर्ष उन्नीस सौ छियासी में, ऑप्शन डी वर्ष उन्नीस सौ बयासी में। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में चौधरी बंसीलाल केंद्र सरकार में परिवहन मंत्री रहे। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं सोशल मीडियाज़ पे, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। और ANUNIVERSE STUDY को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से हमें मोटिवेशन और एनकरेजमेंट मिलता है, जिससे हम अपने काम को और बेहतर तरीके से करने की कोशिश करते हैं। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।